नमस्कार दोस्तों, आप सभी का आपके ही यूट्यूब चैनल RAJASTHAN CLASSES में एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज अपना जो टॉपिक चल रहा है, जो राजस्थान के महत्वपूर्ण जो है प्रमुख जो महल है वो चल रहा है अपना टॉपिक। पहला जो जो पार्ट है वो हो चुका है दोस्तों, और ये है जो सेकंड पार्ट है। दोस्तों आपने पहला पार्ट नहीं देखा है तो वो ज़रूर देख लीजिएगा। और ये जो क्लास है दोस्तों ये स्पेशल है जो बीएसटीसी और पीटीटी के लिए जो बना रखी है। और ये है जो सुबह और शाम दोनों समय जो मॉर्निंग और इवनिंग नौ बजे है जो लाइव चलाते हैं। तो दोस्तों आप है जो ज़रूर शामिल हो सकते हैं। और आप पहली बार है चैनल पर तो चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल प्रेस ज़रूर कर दीजिएगा, ताकि आपको है जो जब भी हम यहाँ से वीडियो अपलोड करें आपको है जो नोटिफिकेशन तुरंत मिल जाएगा। चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं। और अपना जो है यहाँ पर सेकंड पार्ट में पहला है जसवंत थड़ा। दोस्तों ये जसवंत थड़ा कहाँ पर है तो आपको है जो याद रखना है जोधपुर का शाही स्मारक, मतलब कि जोधपुर में कहाँ पर है जसवंत थड़ा जो है ये जोधपुर में है दोस्तों, ठीक है। और जोधपुर में कहाँ पर है दोस्तों तो मेहरानगढ़ किले के पास में दोस्तों, मेहरानगढ़ जो किला है उसके पास में है। जोधपुर का शाही स्मारक के नाम से भी इसे जानते हैं, शाही स्मारक है जोधपुर का। और महाराजा जसवंत सिंह द्वारा निर्मित है ये जसवंत थड़ा। और दोस्तों राजस्थान का ताजमहल भी कहते हैं इसे। इसे जसवंत थड़ा है जो ये दिखने में कैसा है, ये ताजमहल की तरह है दिखने में। तो दोस्तों इसे जो राजस्थान का ताजमहल कहते हैं। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं अपन उमेद भवन जो कि चित्तर पैलेस है। और ये कहाँ पर है दोस्तों, ये भी जोधपुर में है और जोधपुर जिले में स्थित है जो चित्तर पैलेस है। इसका निर्माण है जो दोस्तों किसने करवाया था, उमेद सिंह द्वारा निर्मित करवाया गया। ये है जो चित्तर पैलेस जिसे उमेद भवन पैलेस भी कहते हैं। और ये भी है जो शाही भवन है दोस्तों, जो पहले मैंने आपको बताया जसवंत थड़ा है, उसके बाद ये भी है जो शाही भवन है। अकाल राहत कार्यों के लिए ये बनाया गया था उस समय। और वो ये है जो किस समय बनाया गया था दोस्तों, 1928 से 1940 के मध्य जो बनाया गया था इसे। इसका निर्माण 1928 से 1940 के मध्य करवाया गया था। और ये है जो भव्य महल है, क्या है ये भी है जो भव्य महल है। और दोस्तों अगर बात करें तो यहाँ पर भी एक संग्रहालय है जो घड़ियों का संग्रहालय, किसका है, घड़ियों का संग्रहालय, ठीक है। तो आप साथ साथ में स्क्रीनशॉट भी ले लीजिएगा ताकि आपके पास है जो अपना ये है जीके का जो सार है ये आपके पास बना रहेगा। यदि आपके पास एंड्रॉयड मोबाइल है तो आप जो टेलीग्राम चैनल को ज़रूर ज्वाइन कर सकते हैं। टेलीग्राम का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है दोस्तों, तो वहाँ से जाके टेलीग्राम ज़रूर ज्वाइन करें, वहाँ पे आपको इसकी पीडीएफ भी मिल जाएगी, ठीक है। तो पीडीएफ और भी आपको मिलती रहती है वहाँ पे, ज़रूर है जो देख सकते हैं।
चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं बीजोलाई महल, जो कि बीजोलाई महल कहाँ पर है दोस्तों? तो दोस्तों बीजोलाई महल जो है ये है जोधपुर के अंदर। बीजोलाई महल भी जोधपुर में और एक थंबा जो महल है ये भी जोधपुर में है, ठीक है। तो आपको है जो याद रखना है। चित्र पैलेस कहाँ पर है? जोधपुर में है, उसका निर्माण उमेश सिंह द्वारा करवाया गया है। और जसवंत थड़ा है वो भी जोधपुर में है। और दोस्तों बीजोलाई जो महल है और एक थंबा महल है ये भी है जो जोधपुर में स्थित है। चलिए आगे बढ़ते हैं, आगे बात करते हैं सालिम सिंह की हवेली, जो कि कहाँ पर है दोस्तों? जैसलमेर में स्थित है। कहाँ पर है? जैसलमेर में। दोस्तों आपको बता दूं ये जो महल अपन पढ़ रहे हैं इसके अपन ने दो पार्ट पढ़ लिए। अब इससे संबंधित एक क्विज भी बनाएंगे, जीके की टेस्ट क्विज, जिसमें अपन 30 से 40 मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन लेंगे, जो वो भी है जो चलेंगे लाइव, तो वो भी आप ज़रूर ज्वाइन करके देखना। फिर उसमें आपका टेस्ट हो जाएगा कि आपके कितने प्रश्न हैं जो आप इसमें से पढ़े हैं और आपके कितने उसमें राइट हो रहे हैं, तो आपकी है जो याददाश्त है जो भी उसमें भी पता चल जाए कि आपका स्किल है जो कैसा है। चलिए इसमें जो है ये कहाँ पर है? ये जैसलमेर में स्थित है सालम सिंह की हवेली, और जैसलमेर प्रधानमंत्री सालिम सिंह के द्वारा ये निर्मित की गई है। दोस्तों आपको पहले ही बता दूं जो है हवेलियों का शहर कहो या हवेलियों की नगरी कहो, ये कौन सा जिला है? ये जैसलमेर जिले को कहते हैं। हवेलियों की नगरी जैसलमेर जिले को कहते हैं। चलिए 18वीं सदी में निर्मित है ये। ये कब की निर्मित है दोस्तों? जैसलमेर प्रधानमंत्री सालिम सिंह द्वारा 18वीं सदी में निर्मित है, 18वीं सदी में, ठीक है। और पत्थर की नक्काशी व महीन जालियों के लिए प्रसिद्ध है ये। पत्थर की नक्काशी जो बारीक बारीक से महीन नक्काशी और महीन जालियों के लिए ये प्रसिद्ध है सालिम सिंह की हवेली। और भी जो हवेलियां हैं ये इसीलिए है जो प्रसिद्ध है। चलिए आगे आगे बात करते हैं दोस्तों पटवों की हवेली, जो कि ये भी जैसलमेर में ही है। ये पटवों की हवेली कहाँ पर है दोस्तों? जैसलमेर में है, ठीक है। आपको याद रखना है सालिम सिंह की हवेली कहाँ पर है, पटवों की हवेली कहाँ पर है? जैसलमेर में। ये जो पटवों की हवेली है ये भी नक्काशी और पत्थर में बारीक कटाई के लिए प्रसिद्ध है, ठीक है। और जो नथमल की हवेली है वो कहाँ पर है? वो भी है जो जैसलमेर के अंदर ही है। तो ये पटवों की हवेली है ना, वहीं पर है जो नथमल की हवेली, उसके जस्ट पास में ही है। दोस्तों आप ज़रूर यदि जैसलमेर जाओ तो ज़रूर घूमें, ताकि ये जो आप हवेलियों पर है जो ज़रूर सैर कर सकते हैं, देख सकते हैं। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं बादल विलास। ये जो बादल विलास है दोस्तों ये भी जैसलमेर में स्थित है। कहाँ पर है? जैसलमेर में स्थित है और किले के दक्षिण में स्थित है। कहाँ पर है ये जो बादल विलास है? ये कहाँ पर है? किले के दक्षिण में स्थित है। और 5 मंजिला भवन है ये, 5 मंजिला भवन जो कि हवा महल की तरह है। हवा महल भी 5 मंजिला है, उसके अंदर जो दोस्तों वो 87 फीट ऊंचाई में है, तो ये कम है, इतना ऊंचाई में नहीं है। सिलावटियों द्वारा निर्मित है ये। ये किसके द्वारा निर्मित है दोस्तों? सिलावटियों द्वारा निर्मित है।
और 1830 में निर्मित है दोस्तों। कब है? 1830 में निर्मित है। और किसके द्वारा है? सिलावटियों द्वारा निर्मित की गई है। जैसलमेर में स्थित है, 5 मंजिला भवन है। और ये किसके लिए बनाई गई है दोस्तों? जैसलमेर के तत्कालीन रावल श्री बेरीसाल जी के लिए भेंट की गई है। और किसके द्वारा बनाई गई? सिलावटियों के द्वारा। भेंट किसको की गई? बेरीसाल सिंह को भेंट की गई है, तत्कालीन जो कि रावल थे उस समय 1830 के। अब दोस्तों देख लीजिएगा, यहाँ पर आप देख रहे हैं ये नोट भी यहाँ पर लिखा हुआ है दोस्तों। ये पूरा है जो हाथ से लिखा हुआ नोट है, नोट्स है। और इसके अंदर काफ़ी पुस्तकों में से जो संग्रह करके है जो इसमें ये नोट्स बनाए हुए दोस्तों को शायद ही महलों से संबंधित कोई जानकारी पीछे छूट गई हो, यदि छूट ही गई हो तो दोस्तों वो आपको कहीं मिलेगी भी नहीं। नोट यहाँ पर है जो ये है हाँ, हवेलियों का शहर जैसलमेर है, ठीक है। तो आपको याद रखना हवेलियों का शहर जैसलमेर को कहते हैं। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं खेतड़ी महल। ये खेतड़ी महल कहाँ पर है दोस्तों? ये जो खेतड़ी स्थान है ये झुंझुनू में है, तो खेतड़ी महल भी झुंझुनू में ही होगा। आपको आइडिया लगाना एग्जाम में इस प्रकार के यदि प्रश्न आ जाए तो। और ये खेतड़ी है जो किस लिए प्रसिद्ध है दोस्तों? जो खेतड़ी स्थान है ये तांबे के लिए प्रसिद्ध है, ठीक है। यहाँ पर है जो ताम्र के लिए ये प्रसिद्ध है, ठीक है। और खेतड़ी के महाराजा भोपाल सिंह द्वारा निर्मित है ये। ये किसके द्वारा निर्मित है दोस्तों? खेतड़ी के महाराजा भोपाल सिंह द्वारा निर्मित है, याद रखिएगा। और इसका निर्माण है जो पंद्रह सत्रह सौ पैंतीस से इकहत्तर तक चला था, मतलब कि पैंतीस छत्तीस वर्षों तक ये निर्माण चला था इसका खेतड़ी महल का। और अगर बात करें तो ये किसके लिए, क्या इसका है जो लक्ष्य था, उद्देश्य था, अपने ग्रीष्मकालीन विश्राम हेतु बनवाया गया था ये। ये जो खेतड़ी महल है ये क्यों बनवाया था? अपने ग्रीष्मकालीन विश्राम हेतु बनाया था। अनेक खिड़कियों व झरोखों से सुसज्जित बहुमंजिलें यहाँ पर है जो विद्यमान है दोस्तों। ये जो खेतड़ी का महल है इसके अंदर खिड़कियों व झरोखों से सुसज्जित बहुमंजिलें इमारतें भी है छोटी। अच्छा दोस्तों, यदि बात करें तो ये नोट है जो ये लाइन है ये भी जरूर पढ़ें कि जयपुर के हवा महल, जयपुर का जो हवा महल है और लखनऊ का भूल भुलैया, उसकी झलक यहाँ पर इस खेतड़ी महल को देखने में मिलती है। वो सेम ही झलक है जो यहाँ पर मिलती है। तो दोस्तों ये आकर्षण का बिंदु है, आकर्षण का केंद्र है खेतड़ी महल हो जो ये भी है जो बारीकी से बनाया हुआ है। और यहाँ पर भी ये जो प्रसिद्ध है इसलिए है कि खिड़कियां और झरोखा यहाँ पर भी बनाए हुए हैं, अधिक खिड़कियां और झरोखा। और 953 जो झरोखे हैं, जो खिड़कियां हैं वो किसमें है दोस्तों? तो वो है जो हवा महल में। हवा महल कहाँ पर है? वो अपने पिछले में पढ़ा था, तो दोस्तों जयपुर में है हवा महल।
चलिए नेक्स्ट है अभेड़ा महल। ये अभेड़ा महल कहाँ पर है दोस्तों? कोटा में स्थित है। जो ये महल है कहाँ पर है? कोटा में स्थित है और चंबल नदी के किनारे पर स्थित है। दोस्तों आपको याद रखना है चंबल नदी के किनारे क्या है, एक कोटा और डाबी मार्ग है, ठीक है। तो आपको इतना याद रखना है कि चंबल नदी के किनारे है अबेड़ा महल है, ठीक है। इसका जीर्णोद्धार कहाँ किया गया है? चंबल नदी के किनारे कोटा डाबी मार्ग पर अबेड़ा महल का निर्माण किया गया, जीर्णोद्धार करवाया गया। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं उदयपुर में जो महल है उसके बारे में। दोस्तों सिटी पैलेस की बात करें तो सिटी पैलेस है जो कहाँ पर है? उदयपुर में है। और एक सिटी पैलेस जो है वो कहाँ पर है? वो जयपुर में है, जो कि राजप्रसाद के नाम से भी जाना जाता है। चलिए यहाँ पर जो है देखिए पिछोला झील के किनारे स्थित राजमहल है ये। ये है जो पिछोला झील के जस्ट किनारे पर ये राजमहल बना हुआ है। और राज आंगन महल भी यहीं पर है, दिल खुश महल भी यहीं पर है। ये देखिए राज आंगन महल वो यहीं पर है, इसके अंदर ही है, और दिल खुश महल भी यहीं पर है। तो दोस्तों ये आप जाएं तो वहाँ पर देखें तो पिछोला झील के पास में जो बने हुए हैं, और इसमें जो इसका जो परछाई जब पिछोला झील में आती है तो दोस्तों वो है जो अलग ही आकर्षित लगती है। तो सिटी पैलेस है जो उदयपुर में स्थित है और पिछोला झील के किनारे पर राजमहल है जिसका नाम है सिटी पैलेस। राज आंगन, दिलखुश महल ये भी यहीं पर स्थित है। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं सज्जनगढ़ पैलेस। दोस्तों सज्जनगढ़ पैलेस उदयपुर में कहाँ पर स्थित है? ये है जो सज्जन सिंह द्वारा बनवाया गया है सज्जनगढ़ पैलेस। ये है जो पिछोला झील से एक डेढ़ किलोमीटर है जो दूरी पर है सज्जनगढ़ पैलेस है। ये है जो महल भी है यहाँ पर और उद्यान भी है, और यहाँ पर आपको कार म्यूजियम भी इसके पास में मिल जाएगा। तो दोस्तों उसका जो वर्णन यहाँ पर मैंने नहीं लिखा है नोट्स में। तो महल और उद्यान का निर्माण सज्जन सिंह द्वारा करवाया गया था और सज्जनगढ़ पैलेस के नाम से भी ये जाना जाता है। अब बात करते हैं जग निवास महल। जग निवास महल दोस्तों ये है जो कहाँ पर है? ये लेक पैलेस उदयपुर में। लेक पैलेस जिसका नाम है जग निवास लेक पैलेस, लेक के अंदर है, मतलब कि पिछोला झील के अंदर बना हुआ ये महल है। कौन सा? जगनिवास महल, जिसका निर्माण करवाया था दोस्तों महाराणा जगत सिंह सेकंड ने करवाया था। किसने करवाया था? महाराणा जगत सिंह सेकंड ने करवाया था। 1746 में इसका निर्माण है जो पूर्ण हुआ था बनकर, ठीक है। अब नेक्स्ट बात करते हैं जग मंदिर की। ये भी दोस्तों पिछोला झील के अंदर ही निर्मित है। तो दोस्तों देखिए जग निवास महल और जग मंदिर पैलेस ये दोनों है जो कहाँ पर है? ये दोनों है जो उदयपुर के पिछोला झील में है। और एक और जो है एक जग महल है वो कहाँ पर है दोस्तों? वो है जो जयपुर में, ठीक है, आपको याद रखना है जयपुर के अंदर है। तो दोस्तों यहाँ पर ये अपन को याद रखना है जग मंदिर और जग निवास महल, तो ये कहाँ पर है? ये उदयपुर के पिछोला झील में है। और जगत सिंह द्वितीय द्वारा दोनों बनाए गए हैं। वो है जो जग विलास जो है, जग निवास जो है, ये किस कब बनवाया था? ये 1746 में बनवाया था। और ये है जो जग मंदिर है ये बनाया था 1651 में पूर्ण हुआ था। दोस्तों ये जो शुरू किया था ये किसने किया था? महाराजा करण सिंह ने किया था। तो दोस्तों महाराजा करण सिंह द्वारा शुरू किया गया था और 1651 में ये पूर्ण हुआ था निर्माण जग मंदिर का, जो कि किसके द्वारा हुआ था? जगत सिंह द्वितीय द्वारा पूर्ण हुआ था। तो दोस्तों इस प्रकार है जो अपने आज के हैंड राइटिंग जो नोट्स थे वो कंप्लीट हो चुके हैं। अपने मतलब कि जो महल है, महल है जो कंप्लीट हो चुके हैं, राजस्थान के जो प्रमुख महल है वो है जो कंप्लीट हो चुके हैं। तो दोस्तों इससे संबंधित अब है जो क्विज बनाएंगे, क्विज जो क्विज रहेगी वो भी मैं जो आपके लिए हैंड हाथ से बना के जो आपके समक्ष है जो लेकर आऊँगा। तो दोस्तों आपको यदि इस प्रकार की वीडियो पसंद आ रही है, आपको इस प्रकार की क्लास है जो पसंद आ रही है, तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, आपके दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करें, कम से कम 5 से 10 दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करें ताकि वे भी अपना है जो क्लास लाइव क्लास ज्वाइन कर सके। आप जब भी लाइव आते हैं उससे 2 मिनट के लिए कुछ व्हाट्सएप या फेसबुक पर समय दे दें तो दोस्तों शेयर ज़रूर हो जाता है। तो इस प्रकार आप है जो ज़रूर बने रहे हमारे साथ, अपना विश्वास और स्नेह ज़रूर बनाए रखिएगा। हम आपके लिए इसी प्रकार हैंड राइटिंग जो इधर जो सभी पुस्तकों का सार संग्रह बना के इसी प्रकार है जो लेकर आते रहेंगे। धन्यवाद।